नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रितिका शर्मा और आप देख रहे हैं ACN Bharat. आई नजर डालते हैं 4 बजे की चार बड़ी खबरों पर, लेकिन उससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। भोपाल में राजनीति का अखाड़ा बना अशोका गार्डन थाना। कांग्रेस और बीजेपी कार्यकर्ता आमने सामने हुए। पुलिस ने शांति बनाए रखने की अपील की। टकराव रोकने के लिए लगाए बैरिकेड्स। बदनावर में आज से शुरू हुआ राजस्व महाअभियान। बदनावर में प्रशासन ने की तैयारियां। 31 अगस्त तक चलेगा यह अभियान। ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुंचेगा विभाग का अमला। बीना में झोलाछाप डॉक्टर के इलाज से मौत। चर्म रोग का इलाज कराने गया था, इंजेक्शन लगाने के बाद हुई मौत। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की। पहले आपको बता देते हैं कौन सी वे चार बड़ी खबरें। पहली खबर भोपाल से, दूसरी खबर बदनावर से, तीसरी खबर बीना से आ रही है, चौथी और आखिरी खबर आ रही है पन्ना से। वहीं हम लोग करें पहली खबर की और पहली खबर भोपाल से है, जहां राजनीति का अखाड़ा बना अशोका गार्डन थाना। आपको बता दें कि कांग्रेस और बीजेपी कार्यकर्ता आमने सामने हुए हैं। वहीं पुलिस ने शांति बनाए रखने की अपील की। टकराव रोकने के लिए बैरिकेड्स भी लगाए गए। वहीं दूसरी खबर आ रही है बदनावर से, जहां बदनावर में आज से शुरू हुआ राजस्व महाअभियान। बदनावर में प्रशासन ने तैयारियां की है। 31 अगस्त तक चलेगा यह अभियान। वहीं आपको बता दें कि ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुंचेगा विभाग का अमला। वहीं तीसरी खबर है बीना से, जहां बीना में झोला छाप डॉक्टर के इलाज से मौत का मामला सामने आया है। चर्म रोग का इलाज करने गया था, वहीं इंजेक्शन लगाने के बाद मौत हो गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं चौथी और आखिरी खबर आ रही है पन्ना से, जहां पर पन्ना में घोटालों को लेकर कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन हुआ। युवक कांग्रेस का धरना प्रदर्शन, वहीं नेताओं ने जमकर साधा निशाना। राज्यपाल के नाम भी ज्ञापन सौंपा गया है। पहली खबर भोपाल से आपको बता दें कि नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता में हुई गड़बड़ी के मामले में प्रदेश के मंत्री विश्वास सारंग के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करने की मांग को लेकर कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता भोपाल के अशोका गार्डन थाने पहुंचे। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी, नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह समेत अन्य नेताओं ने सारंग के विरुद्ध एफआईआर के लिए आवेदन दिया, जिस पर हमारे साथ इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ भोपाल से आबिद मुमताज जुड़ चुके हैं। आबिद, नर्सिंग घोटाले का मामला अभी तक शांत नहीं हुआ है, वहीं इसी कड़ी में अशोका गार्डन थाने में कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने आए हैं। इस पर क्या कुछ अपडेट सामने आ रहे हैं?
निश्चित रूप से रितिका, देखिए, नर्सिंग जो नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता को लेकर लगातार कांग्रेस जो है सदन से लेकर सड़कों तक आंदोलन यहाँ पर कर रही है।
जी आबिद।
आपको ज्ञात होगा कि विधानसभा में भी कांग्रेस ने इस मुद्दे को जोर शोर के साथ उठाया था और आखिर विधानसभा जो है पांचवें दिन हंगामे की भेंट चढ़ गया और निरस्त हो गई। इसके बाद कांग्रेस सड़कों पर आई और लगातार आंदोलन और प्रदर्शन के माध्यम से सरकार को जो है जगाने का काम यहाँ पर किया। तत्कालीन जो चिकित्सा शिक्षा मंत्री तो वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री हैं विश्वास सारंग, उनका इस्तीफे की मांग और उनके खिलाफ FIR की मांग को लेकर कांग्रेस लगातार आंदोलन यहाँ पर कर रही है। इसी क्रम में जो कांग्रेस आज अशोका गार्डन थाने यहाँ पर गई थी और अपनी शिकायत यहाँ दर्ज करवा रही थी, जिसमें कांग्रेस के कई जो वरिष्ठ नेता थे, जिसमें जीतू पटवारी है, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह है, नेता प्रतिपक्ष उमर सिंह डार है,
जी जी
जो विधायक थे कांग्रेस के विधायक हैं वो पूर्व विधायक और तमाम महिला मोर्चा, NUCI, युवा कांग्रेस के लोग जो है लगातार यहाँ पर पैदल मार्च करते हुए थाने पहुंचे। जब ये कांग्रेस के लोग जब पैदल मार्च करते हुए आगे जा रहे थे, तभी भारतीय जनता पार्टी और विश्वास सारंग के समर्थक जो है वहां पर पहुंच गए और बड़ी संख्या में वहां पहुंचकर कांग्रेस के खिलाफ जो है नारेबाजी भी यहाँ की है। यानी कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि दोनों तरफ से जमकर यहाँ पर नारेबाजी हुई। आखिर में पुलिस ने बैरिकेडिंग लगाकर बीच सड़क पर दोनों को रोकने का प्रयास भी यहाँ किया।
जी जी जी
यदि पुलिस नहीं रोक पाती तो कोई बड़ी घटना भी यहाँ पर हो सकती थी।
जी
लेकिन कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि आखिर सरकार की क्या मजबूरी है जो विश्वास सारंग को बचाने का काम यहाँ पर कर रही है।
जी
पूरे प्रमाण के साथ यह आरोप लगाया जा रहा है, इसके बावजूद भी सरकार जो है उनको संरक्षण दे रही है, विश्वास सारंग को बचाने का काम कर रही है। आखिर इसकी वजह क्या है? नर्सिंग घोटाला जो महा घोटाला है, इसको लेकर लगातार जिस तरह से कांग्रेस आंदोलन यहाँ पर कर रही है और कांग्रेस के जो नेता है वो लगातार बिखर होकर अपनी बात को यहाँ पर रख रहे हैं, तो इससे साफ तौर पर जाहिर है कि ये मुद्दा जो है इतनी आसानी से ठंडा होने वाला नहीं है। रितिका,
जी आबिद, आपसे पूछना चाहूंगी कि जिस तरह से पूरा हंगामा देखने को मिला बीजेपी और कांग्रेस के द्वारा, तो ये कितनी देर तक ये पूरा हंगामा चलता रहा?
देखिए, करीब 2 से 2.5 घंटे तक ये हंगामा यहाँ पर चलता रहा। दोनों ही पक्षों की तरफ से नारेबाजी यहाँ पर होती रही।
जी
और सबसे बड़ी बात मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि थाना परिसर के अंदर सुंदरकांड भी होता रहा, जिसको दिग्विजय सिंह ने यहाँ पर आपत्ति ली और यह भी कहा कि सरकार जो है सर्विस रूल के हिसाब से चलेगी, सरकार संविधान के हिसाब से चलेगी, इनको सुंदरकांड करने की अनुमति किसने दी है? यदि सुंदरकांड करने की अनुमति दी गई है तो आने वाले दिनों के अंदर कांग्रेस के हर एक कार्यकर्ता हर एक थाने में सुंदरकांड करेगा, रोजा अफ्तार के कार्यक्रम करेगा, सिख समुदाय का कोई कार्यक्रम होता है तो उसमें सुंदरकांड करेगा। तो इस तरह की घोषणा भी अब कांग्रेस ने यहाँ पर कर दी है। तो कांग्रेस ने कहा है इसके लिए वो कमिश्नर से चर्चा भी करेंगे और अपना लीगल जो एडवाइजर है उनसे भी चर्चा करेंगे और जो यहाँ सुंदरकांड भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया गया है किसी के जन्मदिन को लेकर, तो हर जन्मदिन जो है थानों के अंदर कांग्रेस भी मनाएगी।
जी
तो इस तरह की बयानबाजी भी यहाँ पर सामने आई है। हालांकि जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इसका जो है पलटवार भी यहाँ सामने आया है। भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि दिग्विजय सिंह सनातन धर्म के पीछे क्यों पड़े हुए हैं?
जी।
जब सड़कों पर नमाज होती है, सड़कों पर नमाज हो रही है, उसको लेकर आपत्ति क्यों नहीं दर्ज कराते हैं? यदि कहीं सुंदरकांड होता है तो उसको लेकर आपत्ति अपनी दर्ज कराते हैं, उसको लेकर बोलते हैं, यानी सनातन धर्म का अपमान करते हैं। तो इस तरह का बयानबाजी भी अब यहाँ पर तेज हो गई है रितिका।
जी आबिद, जिस तरह से जो कांग्रेस से आरोप लगा रही है और हमलावर है बीजेपी पर, तो ये जो कांग्रेस का ये जो प्रदर्शन हुआ है इसे लेकर के बीजेपी नेताओं की क्या कोई अभी तक प्रतिक्रिया देखने को मिली है, बड़े अधिकारियों की?
देखिए, बीजेपी की साफ तौर पर यही प्रतिक्रिया है कि वो अपने नेताओं को बचाना चाहती है। यानी आज से 2 दिन पहले जब जीतू पटवारी टीटी नगर थाने पहुंचे थे अपने समर्थकों के साथ और एफआईआर दर्ज कराने की मांग की थी उन्होंने विश्वास सारंग को लेकर, तो विश्वास सारंग के समर्थन में कई सैकड़ों महिलाएं जो है थाने पहुंच गई थी और उमंग सिंघार और उपनेता प्रतिपक्ष हेमंत कटारे के खिलाफ मामला दर्ज करने की मांग करने लगी।
जी
दोनों ही मामलों में ये कहा गया कि जो हेमंत कटारे हैं वो एक महिला ने आत्महत्या कर ली थी, रेप केस का दोषी है।
जी जी।
दूसरी तरफ उमंग सिंघार पर भी आरोप लगाया गया कि उनकी पत्नी उनसे पीड़ित है, पत्नी ने अपनी जान उमंग सिंघार से प्रताड़ित होकर दी है। तो इस तरह के आरोप प्रत्यारोप अब सामने आने लगे हैं।
जी आबिद, वहीं क्या थाने में कांग्रेसियों को क्या कुछ परेशानी हुई, क्या आप बता सकते हैं विस्तार से?
देखिए, परेशानी का सवाल यह नहीं है। कांग्रेस के जब प्रदर्शन को देखते हुए, क्योंकि कांग्रेस ने विधिवत अनुमति लेकर ये पैदल मार्च यहाँ पर निकाला था, तो पुलिस अपनी पूरी तैयारी के तहत यहाँ मौजूद थी।
जी
कई थानों के एसीपी, कई थानों के टीआई यहाँ पर मौजूद थे। जो पुलिस का जो फोर्स होता है वो यहाँ तैनात कर दिया गया था, बैरिकेडिंग लगा दिए गए थे। इसमें केवल 3-4 लोगों को अंदर जाने की अनुमति दी गई और उन लोगों ने फिर विश्वास सारंग के खिलाफ अपना आवेदन जो है थाने में यहाँ पर दिया, उसकी रिसीविंग ली।
जी वहीं आबिद, मंत्री सारंग के खिलाफ जो आवेदन दिया गया है उसमें क्या कुछ लिखा गया है?
उसमें नर्सिंग घोटाले को लेकर कहा गया है कि ये इनकी संपृक्तता यहाँ पाई गई है।
जी
कुछ प्रमाण पत्र भी यहाँ पर दिए गए हैं कि जिससे भी नर्सिंग कॉलेज की मान्यता दी गई है, जो फर्जी तरीके से दी गई है, उसमें जो संलिप्तता है वो विश्वास सारंग की है, तो उसके खिलाफ यहाँ पर एफआईआर दर्ज की जाए। अब देखना यह होगा, पुलिस की तरफ से बयान आया है, पुलिस का ये कहना है कि आवेदन उनको मिला है, आवेदन की जांच के बाद ही कार्रवाई यहाँ पर की जाएगी।
जी वहीं यहाँ पे जैसा कि आपने बताया था कि थाने में बीजेपी के द्वारा सुंदरकांड किया गया और जैसा कि आपने बताया कि इस पर दिग्विजय सिंह का भी बयान आया है, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि बीजेपी के जो सुंदरकांड को लेकर के कांग्रेस के क्या कोई अन्य नेताओं का भी बयान सामने आया है?
भाई, कांग्रेस से किसी अन्य नेता का बयान यहाँ सामने नहीं आया है, क्योंकि दिग्विजय सिंह खुद मौके पर मौजूद थे। दिग्विजय सिंह ने सुंदरकांड होते हुए यहाँ पर देखा है। उसके बाद मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि गैर कानूनी है, इस तरह का सुंदरकांड किसी भी थाना परिसर में नहीं किया जा सकता है। मुझे जो रूल्स है वो मालूम है, क्योंकि मैं भी मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री रहा हूँ। मुझे मालूम है कि सरकार कैसे चलती है। सरकार जो चलती है वो रूल सर्विस के हिसाब से चलती है, सरकार अपनी मर्जी से नहीं चल सकती। वो इस तरह का बयान उनका सामने आया। उसके बाद उन्होंने पीसीसी में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस विश्वास सारंग को लेकर कई तथ्य यहाँ पर उजागर करे, सुंदरकांड को लेकर भी उन्होंने अपनी मंशा यहाँ पर जाहिर करी।
जी जी, वही जो ये आज हंगामा हुआ है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में, तो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी का क्या कुछ कहना है?
जीतू पटवारी ने कहा है कि यह आंदोलन लगातार जारी रहेगा जब तक विश्वास सारंग का इस्तीफा यहाँ पर नहीं हो जाता, विश्वास सारंग के खिलाफ एफआईआर नहीं हो जाती, यह आंदोलन बंद होने वाला नहीं है। जब हम सदन में बात उठाते हैं तो सदन को की कार्रवाई को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दिया जाता है।
जी
जब हम सड़क पर आते हैं तो सड़क पर हमें लाठी डंडे, आंसू गैस के गोले हमारे ऊपर छोड़े जाते हैं। जब हम थाने का घेराव करने आते हैं तो विश्वास सारंग अपने समर्थकों को भेजकर व्यवधान उत्पन्न कराते हैं। इस तरह का उनका बयान आया है, उनका कहना है इसके बाद भी कांग्रेस विचलित होने वाली नहीं है। कांग्रेस लगातार इस लड़ाई को आगे भी लड़ती रहेगी।
जी आबिद, तो आपको बता दें जो खबर आ रही थी भोपाल से आ रही थी, जहां नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता में हुई गड़बड़ी के मामले में प्रदेश के मंत्री विश्वास सारंग के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करने की मांग को लेकर कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता भोपाल के अशोका गार्डन थाने पहुंचे। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी, नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह समेत अन्य नेताओं ने सारंग के विरुद्ध एफआईआर के लिए आवेदन दिया। कांग्रेस नेताओं ने आरोप लगाया है कि मंत्री सारंग की इस पूरे घोटाले में प्रमाण संलिप्तता है, इसके बावजूद सरकार उन्हें मंत्री बनाए रखकर संरक्षण दे रही है। वहीं दूसरी खबर है बदनावर से। आपको बता दें कि बदनावर में भी राजस्व प्रकरणों के त्वरित निराकरण और राजस्व अभिलेख त्रुटियों को ठीक करने के लिए राजस्व महाअभियान शुरू होने जा रहा है। एसडीएम दीपक चौहान ने अपने कार्यालय पर पत्रकार वार्ता कर अभियान के बारे में जानकारी दी। बताया कि यह अभियान तहसील में 44 दिन तक चलेगा। एसडीएम दीपक सिंह चौहान ने बताया है कि राजस्व के कामों में पारदर्शिता लाने और आंतरिक प्रक्रियाओं को मजबूत बनाने के प्रयासों के चलते मध्य प्रदेश में राजस्व प्रकरणों का समाधान करने राजस्व महाअभियान शुरू हुआ है, जिस पर हमारे साथ अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ बदनावर से आनंद अग्निहोत्री जुड़ चुके हैं। अधिक जानकारी के लिए आनंद, बदनावर क्षेत्र में राजस्व को लेकर क्या स्थिति है हाल फिलहाल में?
जी, मैं बताना चाहूंगा कि राजस्व प्रकरणों को त्वरित निराकरण और राजस्व अभिलेख त्रुटियों को ठीक करने के लिए राजस्व महाअभियान आज से शुरू हुआ है।
जी
इसको लेकर कल एसडीएम दीपक चौहान ने कार्यालय पर पत्रकार वार्ता कर अभियान के बारे में जानकारी दी थी। यह अभियान तहसील में 44 दिन चलेगा। 18 जुलाई से शुरू हुआ यह अभियान, जिसका समापन 31 अगस्त को होगा। अभियान में अभियान को लेकर सभी हल्का पटवारियों को निर्देशित किया जा चुका है। उन्होंने बताया है कि अभियान का उद्देश्य राजस्व न्यायालयों RCMS में समय सीमा पर लंबित प्रकरणों, नामांतरण, बंटवारा समग्र का आधार से eKYC और खसरे समग्र आधार से।
हमारे संवाददाता से हमारा संपर्क टूट चुका है, तो आपको बता दें ये खबर आ रही थी बदनावर से, जहां पर बदनावर में भी राजस्व प्रकरणों के त्वरित निराकरण और राजस्व अभिलेख त्रुटियों को ठीक करने के लिए राजस्व माह अभियान शुरू होने जा रहा है। एसडीएम दीपक चौहान ने अपने कार्यालय पर पत्रकार वार्ता कर अभियान के बारे में जानकारी दी। हमारे संवाददाता से हमारा फिर एक बार और संपर्क हो चुका है। बदनावर से हमारे साथ हमारे संवाददाता आनंद अग्निहोत्री जुड़ चुके हैं। जी आनंद, अपनी बात पूरी करिए, क्या कुछ क्षेत्र में स्थिति देखने को मिल रही है?
वहीं इस अभियान को लेकर आज से शुरुआत हुई है।
जी
यह अभियान 31 अगस्त तक चलेगा, यानी 44 दिन इस अभियान को लेकर चिन्हित किया गया है। वहीं अभियान के तहत राजस्व विभाग का अमला गांव में पहुंचेगा, जहां राजस्व विभाग से लंबित मामलों का भी आपसी से समझौते से निपटारा कर सकेंगे।
जी आनंद, वही आपसे पूछना चाहूंगी कि राजस्व अभियान को लेकर जो है स्थानीय प्रशासन की अब तक क्या कुछ तैयारी हो चुकी है, मतलब अभी कैसी क्या स्थिति है सामने?
जी, मैं बताना चाहूंगा कि आज से अभियान शुरू हुआ है। वहीं इस अभियान में व्यापक रूप से तैयारियां की गई थी। वहीं बदनावर तहसील में 89 ग्राम पंचायतें हैं, उसमें कुल 179 राजस्व ग्राम हैं, जिनमें 90 हलके हैं। उनमें अभियान के तहत राजस्व विभाग का अमला गांव में पहुंचेगा, जहां राजस्व से लंबित मामलों का आपसी से समझौते का निपटारा करेंगे। वहीं राजस्व विभाग की विभिन्न योजनाओं के बारे में भी जानकारी देंगे। eKYC, प्रधानमंत्री आवास, किसान सम्मान निधि जैसे अन्य सुविधाओं से संबंधित शिकायतों के त्वरित निराकरण भी वहां होंगे।
जी, क्या आनंद, इससे पहले भी इस तरह का अभियान चलाया गया है बदनावर में?
जी, अभी फिलहाल तो इस तरह का अभियान नहीं शुरू हुआ है, मगर ये एक शुरुआत के तौर से आज से इस अभियान की शुरुआत हुई है।
जी, वहीं एसडीएम ने और इस अभियान को लेकर क्या कुछ नया विशेष जानकारी दी है?
वहीं बदनावर एसडीएम से जब कल पत्रकार वार्ता हुई थी, उसमें उन्होंने बताया है कि जो भी प्रकरण लंबित हैं उनको जल्द से जल्द उसका निराकरण किया जाएगा और वहाँ जिस गांव में वो पहुंचेंगे, जो उस गांव में जिस प्रकार की भी समस्याएं होंगी राजस्व संबंधित, वह त्वरित निराकरण वहाँ किया जाएगा।
जी। वही हम बात करें तो किस तरह की समस्याएं हैं जो राजस्व विभाग प्रकरणों में ज्यादा देखने को मिलती है आनंद?
जैसे कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की बात अगर की जाए तो उसमें कई लोगों की eKYC जैसे अन्य सुविधाओं से संबंधित शिकायतें होती हैं, उसका त्वरित निराकरण भी वहां करेंगे।
जी जी जी। तो आपको बता दें जो खबर सामने आ रही थी वह बदनावर से आ रही थी, जहां बदनावर में भी राजस्व प्रकरणों के त्वरित निराकरण और राजस्व अभिलेख त्रुटियों को ठीक करने के लिए राजस्व माह अभियान शुरू होने जा रहा है। एसडीएम दीपक चौहान ने अपने कार्यालय पर पत्रकार वार्ता कर अभियान के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि यह अभियान तहसील में 44 दिन तक चलेगा। एसडीएम दीपक सिंह चौहान ने बताया है कि राजस्व के कामों में पारदर्शिता लाने और आंतरिक प्रक्रियाओं को मजबूत बनाने के प्रयासों के चलते मध्य प्रदेश में राजस्व प्रकरणों का समाधान करने राजस्व महाअभियान शुरू हुआ है। वहीं आपको बता दें तीसरी खबर आ रही है बीना से, जहां बीना के ग्राम आगा सौद में झोला छाप डॉक्टर के इलाज से 55 वर्षीय व्यक्ति की मौत होने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार बलराम पाल निवासी ग्राम पतरिया चर्म रोग का इलाज करने के लिए झोला छाप डॉक्टर के पास गए थे, जहां पर डॉक्टर द्वारा इंजेक्शन लगाने के बाद उनकी मौत हो गई। पुलिस शव को सिविल अस्पताल लेकर पहुंची है और पंचनामा कार्रवाई के बाद शव का पोस्टमार्टम कराया गया। सिविल अस्पताल के medical officer doctor Virendra Thakur का कहना है कि मृतक ने ग्राम आगासौद में किसी डॉक्टर से इलाज कराया था। जिस पर हमारे साथ अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ बीना से रामकुमार जुड़ चुके हैं। इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए रामकुमार, बीना क्षेत्र में कितने झोला छाप डॉक्टर मौजूद है और क्या कुछ कार्रवाई इन पर अभी तक की जाती है?
जी मैम, बीना क्षेत्र में काफी बड़ी संख्या में झोला छाप डॉक्टर हैं और जिन पर समय समय पर कार्रवाइयां भी होती रहती हैं, लेकिन कोई बड़ी कार्रवाई ना होने के कारण ये अभी तक लगातार ये अपनी प्रैक्टिस पर जारी रहते हैं और लोगों की से खिलवाड़ करते हैं।
जी, इनके खिलाफ अभी तक कार्रवाई क्यों नहीं की गई है रामकुमार?
जी मैम, ऐसी कोई इतनी बड़ी घटना नहीं हुई है, ना ही कोई लोगों द्वारा कोई आवेदन पुलिस प्रशासन में दिया जाता है ताकि इन पर कार्रवाई हो सके और ये चोरी छुपे अपनी ग्रामीण क्षेत्र में अपनी अस्पताल चलाते रहते हैं।
जी, वहीं ये जो मामला सामने आया है, क्या कुछ ये पूरा मामला विस्तार से बता सकते हैं? अभी हाल फिलहाल में जो ताजा मामला देखने को मिला है।
जी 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 जी। ग्राम पतरिया के एक निवासी थे बलराम पाल, जो अपने बेटे दिनेश पाल के साथ आगासौद के डॉक्टर जैन उनके यहाँ चर्म रोग के इलाज के लिए पहुंचे थे, जहां उन्हें एक आईवी इंजेक्शन दिया गया और जैसे ही इंजेक्शन उन्हें लगाया जाता है कुछ सेकंड के अंदर ही वो बोलना बंद कर देते हैं।
जी
जिसके बाद डॉक्टर से उनके बेटे को कहा जाता है कि अटैक आया और उन्हें कहीं बड़ी अस्पताल लेके जाओ। जब उनका परिजन उस व्यक्ति को रिफाइनरी हॉस्पिटल लेकर पहुंचते हैं तो वहां उसे मृत घोषित कर दिया जाता है और इस मामले की जानकारी आगासौद पुलिस को दी जाती है, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंचती है।
जी, तो परिजनों के द्वारा जिस तरह से शिकायत की गई है तो प्रशासन ने कोई जांच का आश्वासन दिया है परिजनों को?
जी, परिजन पुलिस के पास जब शिकायत पहुंची है तो पुलिस मामले की जांच कर रही है। इस मामले में
जी, तो वही जो मामला जो सामने आया है उसे लेकर के स्वास्थ्य विभाग क्या कुछ कदम उठाने वाला है आगे?
अभी स्वास्थ्य विभाग को कोई जानकारी नहीं मिली है इस बात की। आज कार्यक्रम अंतिम संस्कार के बाद परिजन का कहना है कि वो कल एसडीएम को उसके लिए ज्ञापन देंगे और संबंधित डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की मांग करेंगे।
जी, वही रामकुमार, आपसे पूछना चाहूंगी कि लोगों को जिस तरह से जागरूक करने के लिए क्या क्या कुछ अभियान चलाने चाहिए स्वास्थ्य विभाग को, जिस तरह से जो है झोला छाप डॉक्टरों के द्वारा जो है मरीजों का इलाज किया जाता है और उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता है।
जी बिल्कुल, सरकारी अस्पताल के द्वारा ही लोगों को जागरूक किया जाना चाहिए और गांव-गांव में जाकर नुक्कड़ सभा आयोजन करके इस प्रकार लोगों को जानकारी देना चाहिए कि अगर जब भी उन्हें कोई बीमारी हो तो सरकारी अस्पताल से ही स्वास्थ्य सुविधाएं प्राप्त करें, ना कि झोला छाप डॉक्टर के पास जाएं। परंतु सरकारी अस्पताल में खुद इतनी व्यवस्थाएं नहीं है, जिस कारण से लोग झोला छाप डॉक्टर के पास चले जाते हैं।
जी, तो आपको बता दें जो खबर सामने आ रही थी बीना से आ रही थी, जहां बीना के ग्राम आगासौद में झोला छाप डॉक्टर के इलाज से 55 वर्षीय व्यक्ति की मौत होने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार बलराम पाल निवासी ग्राम पतरिया चर्मरोग का इलाज करने के लिए झोला छाप डॉक्टर के पास गए थे, जहां पर डॉक्टर द्वारा इंजेक्शन लगाने के बाद उसकी मौत हो गई। पुलिस शव को सिविल अस्पताल लेकर पहुंची और पंचनामा कार्रवाई के बाद शव का पोस्टमार्टम कराया गया। सिविल अस्पताल के medical officer doctor Virendra Thakur का कहना है कि मृतक ने ग्राम आगासौद में किसी डॉक्टर से इलाज कराया था। वहीं चौथी और आखिरी खबर आपको बता दें कि पन्ना से आ रही है, जहां पन्ना में युवक कांग्रेस के तत्वाधान एवं जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी के नेतृत्व में प्रदेश में हुए विभिन्न घोटालों को लेकर विरोध दर्ज कराया गया। कांग्रेसियों ने धरना प्रदर्शन किया और बीजेपी सरकार को भी घेरा। अतिथि के रूप में शामिल हुए युवक कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष मितेंद्र दर्शन यादव ने निशाना साधा। कांग्रेस के जिलाध्यक्ष अवस्थी ने बताया कि कांग्रेस कमेटी के जिलाध्यक्ष शिवजीत सिंह भैया राजा ने भी भाजपा सरकार को कोसते हुए भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के आरोप लगाए हैं। कांग्रेसियों ने कलेक्ट्रेट तक पदयात्रा कर राज्यपाल के नाम एसडीएम को ज्ञापन भी सौंपा है। आपको बता दें कि पन्ना से आपको बता दें कि युवक कांग्रेस का धरना प्रदर्शन जो है देखने को मिला है। आपको बता दें कि पन्ना में युवक कांग्रेस के तत्वाधान एवं जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी के नेतृत्व में प्रदेश में हुए विभिन्न घोटालों को लेकर के विरोध दर्ज कराया गया है। वहीं आपको बता दें कि कांग्रेसियों ने धरना प्रदर्शन किया और बीजेपी सरकार को भी घेरा। अतिथि के रूप में शामिल हुए युवक कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष मितेंद्र दर्शन यादव ने निशाना साधा है। वहीं कांग्रेस के जिलाध्यक्ष अवस्थी ने बताया है कि कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष शिवजीत सिंह भैया राजा ने भी भाजपा सरकार को कोसते हुए भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के आरोप लगाए हैं।
कांग्रेसियों ने कलेक्ट्रेट तक पदयात्रा कर राज्यपाल के नाम एसडीएम को ज्ञापन भी सौंपा है। आपको बता दें कि जो घोटाला नर्सिंग घोटाले से लेकर के पूरे एमपी में भी पूरे जहां भी देखें वहां पर जो है प्रदर्शन जो है किया जा रहा है। वहीं कांग्रेस के द्वारा बीजेपी पर हमला किया जा रहा है। इसी कड़ी में आपको बता दें कि पन्ना में भी युवा कांग्रेस के तत्वावधान में एवं जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी के नेतृत्व में प्रदेश में हुए विभिन्न घोटालों को लेकर विरोध दर्ज कराया गया है। वहीं कांग्रेसियों ने धरना प्रदर्शन किया और बीजेपी सरकार को भी घेरा है, जिस पर हमारे साथ अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं अजीत कुमार खरे पन्ना से। इस पर अधिक जानकारी के लिए अजीत, युवा कांग्रेस के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया है, क्या कुछ पूरा मामला है, विस्तार से बताइए।
मैडम, पन्ना में स्वास्थ्य सेवाएं की हालत बद से बदतर है और यहाँ पर खबरों का प्रकाशित होने के बावजूद भी और जिम्मेदारों के को पता होने के बावजूद भी मामलों को संज्ञान में नहीं लिया जाता।
जी।
जैसे कि जिला अस्पताल में वार्डों में पानी का भरना, 93 बच्चों की 2 महीने में मौत और डॉक्टर के ना होने से अब उपचार के अभाव में आदिवासी महिला की मौत, इस तरीके की मैडम बहुत सारी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की जो हालत लज्जर दिख रही है सामने। इन्हीं मुद्दों को लेकर प्रदेश युवा कांग्रेस प्रदेश मितेंद्र दर्शन सिंह पन्ना आए, कल पन्ना पहुंचे और यहाँ के जो युवा कांग्रेस के जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी है, उनके तत्वाधान में एक रैली का, एक धरने का आयोजन किया, धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया और उन्होंने जमकर बीजेपी को निशाना साधा, बीजेपी पर जमकर निशाना साधा।
जी
उन्होंने कहा कि पन्ना में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। यहाँ पर चाहे डिंगोरा रोड ले लें, चाहे पहाड़ी खेरा रोड ले लें, रोडों में भी ऐसी भरी बरसात में यहाँ की रोडें उखड़ने लगी हैं, रोडों में छिगरे लगने लगे हैं।
जी
बनने के बाद फिर से रोडें रिपेयरिंग अभी एक साल हुआ नहीं पूरा बने और रोडों में रिपेयरिंग चालू हो गई है मैडम।
जी।
इन्हीं मुद्दों को लेकर प्रदेश युवा कांग्रेस के जो नितिन दर्शन सिंह यादव जी जो आए थे, इन्होंने पन्ना के वरिष्ठ कांग्रेसी कार्यकर्ता और एक विशाल जनसमूह, वरिष्ठ कार्यकर्ता सभी मिलकर सभी ने राज्यपाल के नाम माननीय SDM महोदय को यहाँ पर ज्ञापन सौंपा।
जी, जिस तरह से आपने बताया है कि जो प्रदेश अध्यक्ष जो है कांग्रेस के नवनियुक्त युवक कांग्रेस के, तो उन्होंने मितेंद्र दर्शन ने जो है बीजेपी पर निशाना साधा, वहीं भाजपा पर भ्रष्टाचार के भी आरोप लगाए हैं। तो इसे लेकर के जो स्थानीय बीजेपी नेता है उनकी तरफ से क्या कोई प्रतिक्रिया अभी तक देखने को मिल रही है?
नहीं मैडम, अभी कोई प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिल रही है। यहाँ तक कि उन्होंने चेतावनी भी दी है कि अगर इन मामलों को गंभीरता से प्रशासन नहीं लेती और भाजपा के जो जनप्रतिनिधि यहाँ पर हैं वो नहीं लेते हैं तो ये चक्का जाम करेंगे और धरना प्रदर्शन करेंगे।
जी, वहीं अजीत आपसे पूछना चाहूंगी कि जिस तरह से जो है कांग्रेसियों के द्वारा ये धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, आरोप लगाए जा रहे हैं, वहीं जो स्थानीय स्थिति कैसी है, क्या कोई अभी तक भ्रष्टाचार का मामला उजागर हुआ है या सिर्फ आरोप लगाए जा रहे हैं?
मामला तो सामने, जी मैडम, मैं ये मामला तो सामने साफ साफ दिखाई दे रहा है। डिंगोरा रोड में जैसा कि वहाँ लीपापोती कर दी गई, बताया गया कि वहाँ ऊपर से सीमेंट डाल दिया रोड के, तो ये सब ये भ्रष्टाचार ही तो है।
जी
इससे बड़ा भ्रष्टाचार क्या होगा कि खबरों के प्रकाशित होने के बावजूद भी जो कछुए की चाल, जो कार्रवाई हो रही है वो कछुए की चाल से हो रही, धीमी गति से चल रही है फिलहाल।
जी, वहीं अगर जिस तरह से ये ज्ञापन दिया गया है तो अगर कोई कदम नहीं उठाया जाता है तो अब आगे कांग्रेस की क्या कुछ रणनीति रह सकती है, इस पर उनका क्या कुछ कहना रहा?
उनका कहना यही है कि हम यहाँ पर 30 तारीख को हम अभी भोपाल में माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव के वहाँ पर 30 अगस्त को हम घेराव करेंगे और वहाँ पर हम एक एक मुद्दे को लेकर उनके पास पन्ना के एक एक मुद्दे को लेकर उनसे उस धरने में रखेंगे और वहां पर लेकर उन मुद्दों को लेकर वहां पर बात करेंगे, धरना करेंगे।
जी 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 जी, तो आपको बता दें जो जी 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 बोलिए।
अगर कार्रवाई नहीं होती है तब। और जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी ने भी, उन्होंने भी कहा है कि अगर इस तरीके से कार्रवाई नहीं की जाती है और मामलों को गंभीरता से नहीं ली है, प्रशासन नहीं लेती है, तो हम एक चक्का जाम करेंगे।
जी, तो आपको बता दें जो खबर सामने आ रही थी वह पन्ना से आ रही थी, जहां पन्ना में युवक कांग्रेस के तत्वाधान एवं जिला अध्यक्ष स्वतंत्र प्रभाकर अवस्थी के नेतृत्व में प्रदेश में हुए विभिन्न घोटालों को लेकर विरोध दर्ज कराया गया। कांग्रेसियों ने धरना प्रदर्शन किया और बीजेपी सरकार को भी घेरा है। आपको बता दें कि कांग्रेसियों ने धरना प्रदर्शन करके बीजेपी को घेरा। अतिथि के रूप में शामिल हुए युवक कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष मितेंद्र दर्शन यादव ने निशाना साधा। कांग्रेस के जिला अध्यक्ष अवस्थी ने बताया है कि कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष शिवजीत सिंह भैया राजा ने भी भाजपा सरकार को कोसते हुए भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के आरोप लगाए हैं। आपको बता दें कि कांग्रेसियों ने कलेक्ट्रेट तक पदयात्रा कर राज्यपाल के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपा।
हमारे सभी संवाददाताओं का शुक्रिया। तो यह थी 4 बजे की 4 बड़ी खबरें। फिलहाल 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में इतना ही। आप खबरों के लिए बने रहिए ACN Bharat के साथ।